नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners for exams 7 July 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला अल्लूरी सीतारामा राजू, ये न्यूज़ ऑलरेडी हर्षित सर ने कवर किया था और एक बार मैं ब्रीफली बता देता हूँ। रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अल्लूरी सीतारामा राजू का one twenty fifth birth anniversary celebrations inaugurate किए थे। मोदी जी ने अल्लूरी सीतारामा राजू का 30 फीट ब्रॉन्ज स्टैचू भी अनवील किया, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो, ये है वो 30 फीट ब्रॉन्ज स्टैचू। कहाँ पे किया? भीमावारम, आंध्र प्रदेश में। तो ये भीमावारम जगह का नाम आप ध्यान दीजिएगा, आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं। वैसे अल्लूरी सीतारामा राजू के बारे में एक इंडियन रेवोल्यूशनरी थे, ट्राइबल लीडर थे, जो इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में इन्वॉल्व थे। इनका जन्म जुलाई 4 1897 को हुआ था, एक हम्बल मिडिल क्लास फैमिली में, near the coastal city of Visakhapatnam. Initially Sitarama Raju Gandhi ji के नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से इंस्पायर्ड थे। अगस्त 1922 को इन्होंने रामपा रिबेलियन लॉन्च किया ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। तो देखिए, this is the most important point. आपसे सवाल रामपा रिबेलियन के बारे में पूछ सकता है दोस्तों। बेसिकली ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट अल्लूरी सीतारामा राजू ने लॉन्च किया था रामपा रिबेलियन। इन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया दोस्तों। बेसिकली 1922 से 1924 तक ब्रिटिश इतने फ्रस्ट्रेट हो गए थे कि इन्हें पकड़ने का इनाम तक रख दिया दस हजार रुपये। मतलब जो इन्हें डेड और एलेव कैप्चर करेंगे उसे दस हजार रुपये दिए जाएंगे। आप सोचिए दोस्तों, 1922 का 10,000, अब 2022 है, 100 साल के बाद इन्फ्लेशन अगर आप काउंट करोगे तो 10,000 का वैल्यू कितना होगा? आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए लगभग कितना वैल्यू होगा 1922 का 10,000 का आज। इनका देहांत हुए थे 7 मई 1924 को। एक्चुअली ब्रिटिशर्स ने इन्हें ट्रैप किए थे और एक पेड़ पर बांध दिया और गोली मारा। वैसे आंध्र प्रदेश में अल्लूरी सीतारामा राजू के नाम पर एक जिला है, अल्लूरी सीतारामा राजू डिस्ट्रिक्ट। तो इधर सेंटर काफी सारे प्रोजेक्ट्स भी अनाउंस किया है, जैसे कि Lambasingi village in Alluri Sitaramaraju district में एक मेमोरियल कंस्ट्रक्ट करेंगे, एक मेडिटेशन सेंटर कंस्ट्रक्ट करेंगे मोगल्लू में, जहां अल्लूरी अपना बचपन बिताए थे। वैसे ये inauguration event also marked the hundred year of the attack on Chintapalli police station. देखिए ये पुलिस स्टेशन का नाम भी ध्यान दीजिएगा। रामपा रिबेलियन के बारे में मैंने आपको बताया 1922 में हुआ था। तो रामपा रिबेलियन के टाइम पर अल्लूरी सीतारामा राजू के जो आर्मी थे, इन्होंने चिंतापल्ली पुलिस स्टेशन को अटैक किया था। तो चिंतापल्ली पुलिस स्टेशन को मॉडर्नाइज करेंगे और एक रिसर्च सेंटर सेटअप करेंगे विशाखापट्टनम में। इसका पूरा जो कॉस्ट है सेंटर बियर करेगा। अगला है मर्मलोडा ग्लेशियर। देखिए ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके बारे में आपको पता है। ग्लोबल वार्मिंग सबसे ज्यादा इंपैक्ट करता है ग्लेशियर्स को, क्योंकि ग्लेशियर्स का टेम्परेचर इंक्रीज होने से क्या होगा, वो मेल्ट होगा। कुछ ग्लेशियर्स सडनली ब्रेक ऑफ होता है। तो इसी तरह एक ग्लेशियर ब्रेक ऑफ हुआ है इटली में, मर्मलोडा ग्लेशियर। ये मर्मलोडा ग्लेशियर डोलोमाइट माउंटेन्स में है। वैसे रिसेंटली मरमलोडा ग्लेशियर का टेम्परेचर सबसे हाईएस्ट रिकॉर्ड हुआ था 10 डिग्री सेल्सियस या फिर 50 डिग्री फ़ारेनहाइट। 10 डिग्री सेल्सियस एक ग्लेशियर के लिए बहुत होते हैं दोस्तों, इसलिए ये पूरा ब्रेक ऑफ हुआ है। वैसे मरमलोडा डोलोमाइट्स माउंटेन में सबसे हाईएस्ट पीक है, 10,968 फीट अबव सी लेवल इसका ऑल्टीट्यूड है। एक popular hiking and climbing destination है। And Marmolada mountain is located in north eastern Italy. ये मैं आपको मैप में दिखाऊंगा। ट्रेंटिनो एंड वेनेटो बॉर्डर्स के बीच में है दोस्तों मरमलोडा माउंटेन। तो आपको ध्यान रखना है ये जो मरमलोडा माउंटेन है ये डोलोमाइट माउंटेन का पार्ट है और डोलोमाइट जो है आल्प्स का पार्ट है। Precisely they are part of southern limestone Alps. अब ये मैप देखिए दोस्तों इटली का। इटली सदर्न यूरोप में आता है, मेडिटेरेनियन सी से अपना बॉर्डर शेयर करता है। वैसे कौन-कौन से कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करता है? France, Switzerland, Austria and Slovenia. तो नॉर्थर्न इटली में इधर आपको दिख रहा है ट्रेंटिनो, इधर आपको दिख रहा है वेनेटो। तो इन दोनों के बीच में दोस्तों डोलोमाइट माउंटेन्स। अब आपसे एक सवाल है दोस्तों, इटली का कैपिटल है रोम। रोम के अंदर एक कंट्री है, मतलब 100% रोम के अंदर है वो कंट्री, एक छोटा सा कंट्री है, उस कंट्री का नाम बताइए। अब देखिए मैंने आपको बोला था ये जो डोलोमाइट माउंटेन्स है ये आल्प्स माउंटेन का पार्ट है। Alps highest and most extensive mountain range system है जो यूरोप में है। 750 माइल्स स्ट्रेच करता है दोस्तों और 8 अल्पाइन कंट्रीज है। कौन कौन सा है देखिए, France, Switzerland, Monaco, Italy, Liechtenstein, Austria, Germany and Slovenia. This is very important, ध्यान दीजिएगा। वैसे आपको इधर इटली के ईस्टर्न साइड में एड्रियाटिक सी दिख रहा है, ये एड्रियाटिक सी मेडिटेरेनियन सी का एक पार्ट है। अगला है Elorda cup 2022। Elorda cup 2022 host किया था कजाकिस्तान। कजाकिस्तान का कैपिटल नूर सुल्तान में हुआ था एलोर्दा कप। आपसे सवाल पूछ सकता है एलोर्दा कप किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो बता दीजिएगा बॉक्सिंग से। तो young Indian boxers Alfiya Pathan and Geetika Elorda cup 2022 में गोल्ड मेडल्स जीता है। तो आल्फिया पठान ने 2016 वर्ल्ड चैंपियन लज़त कुंगेनबयेवा ऑफ कक-, वैसे आल्फिया पठान 2016 वर्ल्ड चैंपियन लज़त कुंगेबयेवा ऑफ कजाकिस्तान को हराया 81 किलो कैटेगरी में, और गीतिका कलेवनी श्रीनिवासन को हराया। वैसे कलेवनी श्रीनिवासन इंडियन है 48 किलो कैटेगरी में। अगला है Milma dairy plant. Union minister of states for fisheries, animal husbandry and dairying doctor L Murugan साहब फाउंडेशन स्टोन ले किया है for a 2 megawatt solar power plant at Tripunithura, Ernakulam, Kerala. इसके लिए national dairy development board 15.25 crore allocate किया है under the government of India dairy processing and infrastructure development fund. देखिए this is important for you. Dairy sector में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट्स के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक सेपरेट फंड है, वो है Dairy processing and infrastructure development fund. देखिए आपसे यूपीएससी मेंस में सवाल पूछ सकता है डेयरी सेक्टर के बारे में, तब अगर आप लिखोगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक सेपरेट फंड है dairy processing and infrastructure development fund करके, तो आपको ज्यादा मार्क्स मिलेगा। तो इस तरह जितने फंड्स वगैरह है ना एक एक सेक्टर में गवर्नमेंट ने जो सेटअप किया है वो सब आप अपने नोट्स में इंकॉर्पोरेट कीजिएगा। तो जब ये 2 megawatt solar power plant commission होगा तो एर्नाकुलम डेयरी देश का पहला डेयरी प्लांट होगा जो एंटायरली रिन्यूएबल एनर्जी से सोर्स्ड होगा एंड उनके पावर कंजप्शन कम से कम 90% तक रिड्यूस भी होगा। अब दोस्तों मिल्मा के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। 1985 में ये रजिस्टर हुआ था। डेली बेसिस में करीब 4 lakh litres of milk Milma collect करते हैं from 41,500 dairy farmers in Kottayam, Idukki, Ernakulam and Thrissur districts of Kerala. Kerala cooperative milk marketing federation इसे ओन करते हैं और इनका 3 रीजनल कोऑपरेटिव मिल्क यूनियंस भी है केरला में। अगला है वर्ल्ड जूनोसिस डे। हर साल 6 जुलाई को ऑब्जर्व करता है दोस्तों वर्ल्ड जूनोसिस डे। क्या है जूनोसिस? बेसिकली जो जूनोटिक डिसीजेस है ना दोस्तों, इसे जूनोसिस बोलते हैं। तो 6 जुलाई 1885 को जूनोटिक डिसीजेस के अगेंस्ट पहला वैक्सीनेशन एडमिनिस्टर हुआ था। जूनोटिक डिसीजेस मतलब क्या होता है? ऐसा डिसीजेस जो स्पीशीज टू स्पीशीज ट्रांसमिट होता है, जैसे कि एनिमल्स टू ह्यूमंस या फिर ह्यूमंस टू एनिमल्स। एग्जाम्पल है influenza, Ebola, West Nile virus etcetera. Now zoonotic diseases are caused by viruses, parasites, bacteria, fungi etcetera. तो जूनोटिक डिसीजेस के बारे में लोगों को एजुकेट करने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए 6 जुलाई 1885 को इंस्टीट्यूट हुआ था world zoonosis day. Final news, Kawal tiger reserve. Kawal tiger reserve से रिलेटेड एक न्यूज निकल के आ रहा है दोस्तों। ऑलरेडी ये टाइगर रिजर्व काफी सारे थ्रेट्स फेस कर रहा है। उधर लैंड ग्रैबिंग हो रहा है, पोचिंग हो रहा है, कैटल ग्रेजिंग हो रहा है, जबकि एक टाइगर रिजर्व में होना नहीं चाहिए। अब एक नया थ्रेट है, थ्रेट ऑफ कॉन्क्रीटाइजेशन। बेसिकली उधर एक न्यू स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कंस्ट्रक्ट होने वाला है। तो अगर ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कंस्ट्रक्ट होगा तो तेलंगाना पहला स्टेट होगा इंडिया में जो एक टाइगर रिजर्व के अंदर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कंस्ट्रक्ट कर रहा है। वैसे दोस्तों प्रोटेक्टेड एरियाज में इस तरह का कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए। मुझे समझ नहीं आ रहा है एक टाइगर रिजर्व के अंदर किस तरह ऐसा एक कंस्ट्रक्शन हो सकता है। वैसे दोस्तों आपके लिए कवाल टाइगर रिजर्व इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बेसिक डिटेल्स समझते हैं। It is located at Jannaram mandal of Mancherial district. Mancherial district का ओल्ड नेम है आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट, ये तेलंगाना में है। Government of India Kawal wildlife sanctuary को as a tiger reserve declare किया था 2012 में। ये तेलंगाना स्टेट का नॉर्थन रीजियन में लोकेटेड है दोस्तों, एंड ओल्डेस्ट सेंचुरी भी है। अबंडेंट फ्लोरा एंड फोना है इस रिजर्व में, एंड 2 रिवर्स का कैचमेंट एरिया भी है दोस्तों ये सेंचुरी, गोदावरी एंड कदम।
तो दोस्तों that's the end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.